गुरूर ब्रम्हा, गुरूर विश्णो, गुरूर देवो महेश्वरा, गुरू साक्चात पर ब्रम्हा, प्रस्मई श्री गुर्वे नमा प्रोत अप्माजिक चैनल में आप सबका में हार दिक स्वागत करता हूँ मैं जादू और मलतू राजील, अज एक नाया जादू लेकर करके आया हूँ सबसे पहले मैं जादू आपको दिखाऊंगा, उसके बात, उसका रहा से आपको बताऊंगा तो चलिए दोसों, पहले जादू की तरफ चलता है क्या तो चलता है कर दो कर दो कर दो झाल झाल अब इस जादू की रहस्य की और चलते है दोस्तों यह जादू करने के लिए आपको थोड़ासान महनत करना पड़ेगा क्योंकि स्लेट आफ हैंस से किया जाने वाला यह जादू आपको लगातार कुछ दिन प्राक्टिस करना के बाद ही कर पाओगी तो रहस्य मैं बता देता हूँ आपको इस तरह से काड ले लेना है और इसको इस साथ से पकड लेना है पकड़ना नहीं है पकड़ने का कैवल आक्टिंग करना है ऐसे पकड़ते हो तो तास यहां पर इस तरह से हाथ में ले लेना है जीसे की यह पकड़ा हुआ है अंगुठा यहां पर है इसको इस तरह से गुमा करके इसा लेना है इस तरह तो इसको इस तरह से पकड़ने का है एक्टिंग कीजिए और यहां पर रख लीजिए और यह हाथ को खोल दीजिए एक बार इसको इसा हाथ कर दीजिए दूसरे बार जब इसा हाथ करता है तो क्या करना है यह जो तास है यहां पर रखावा तास इसको इस साथ में यहां पर छोड़ देना है और सीधा इस तरह से सामने आ जाना है इस एंगल में था इस एंगल में आ गया और यह हाथ उपर दिखा दीजिए तुरंदी कोई मोमें वापिस आजाए जीसे इस आथ में यह तास को रखाता उसी डंग से इसको उसी जगह पर पामिन कर दीजिए इस तरह वापिस आते समय उसी आथ में पामिन कर दिया और यह हाथ दिखा दिया खाली ऐसा एक बार किया दूसरे बार करते है तो यहां पर छोड़ दिया यहां पर आ गया वापिस आता समय जैसा है इसमें छोड़ाता उसी तरह से वापिस आता में ले लिया और यह हाथ दिखा दिया इस तरह और इसा पकड़ लिया यहां पर ले लिया इसको खोल दिया एक बार इसा किया दूसरे बार यहां पर छोड़ दिया हाथ सीधा यहां पर ले आया वापिस आते समय जैसे डालाता वैसा इसको पामिन कर दिया और ये हाथ को खाली दिखा दिया और अभी इस दो अंगली से इसको इस तरह से ले लेना है हम पर पामिन किया हुआ है थोड़ा सा हाथ को आगया इसा कीजिए और इसा निखालिए ये दो अंगली से पकड़ना है और इस तरह से निखाल देना